2024 लोग सभाई लक्षन का रिजल्ट हमारे पास आ चुका है सवेरे से वोटिंग चल रही है और नमबर्स अब लगबग स्थिर हो चुके हैं इसके बाद छुटपुट नमबर्स बदलने की समभावन आवश्य है पर नमबर लगबग यही रहने वाले हैं दिन के अंत में जो नमबर्स कॉंक्लूड होते हुए दिख रहे हूं के नुशार रिजल्ट दिख रहा है कि एंडिय की 295 से 300 सीटे आने वाली हैं वहीं इंडिया आलाइंस की 232 से लेके 235 सीटे आने वाली हैं दोनों ही आलाइंस तुम देखोगे कि 200 की रेंज में है उसके स से दिख बढ़ जाए तो 245 यहीं पर 245 की और या फिर उससे नीचे नमबर्स होते हुए दिख रहे हैं वहीं पर कॉंग्रेस को आती दिख रही हैं से 300 सीटे जो कि कि किसी भी एक्जिट पोल ने दिखाया नहीं था कि कॉंग्रेस की इतनी ज्यादा सीटे आने वाली हैं इ इन पोइंटों में मैं तुम्हें इस इलेक्शन रिजल्ट के की टेक वेज बता देता हूँ सबसे पहले तो जुआरला नहरू के बार नरेंदुन बोदी वो दूसरे प्रदान मंत्री है जो लगाता तीन बार इलेक्शन जीते हैं दूसरा 2019 में वोटर ट्रेनाउट रहा थ इसी के साथ इन इलेक्शन में 64.92 करोड लोगों ने पार्टिसपेट किया जो कि एक वर्ल्ड रेकोर्ड है इस से बड़ा इलेक्शन इस संसार में कहीं पे भी नहीं होता है इन 64.92 करोड वोटर में से 31.92 करोड महिलाए थी तीसरा जैसा कि मैं ने तुम्हें बताया कि यह स प्रफाइल सीटों की जिनके सबसे अधिक बात हो रही है इस से में मीडिया में सबसे पहले सीट है वरान सिख जोगी उतर प्रदेश में है यहाँ पे प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी इलेक्शन लड़ रहे हैं दूसरी और अजयर आए हैं कॉंग्रेस के इस सीट को मीडिय गांधी प्रिवार की प्रमप्रागत सीट पताती है क्योंकि यहाँ पे गांधी प्रिवार लूज नहीं करता है हाला कि पिसले कुछ इलेक्शन से गांधी प्रिवार का यहाँ पे वोट शेयर कम हुआ है लेकिन वो अभी भी सीट को मेंटेन किये हुए है इस सीट पर भी प्रवादी असानी से जीत रहा है इस चमें 3,40,000 वोट से आगे हैं अगली सीट है में इठी उतर प्रदेश यह वो सीट है जापे स्मृती इरानी ने राउल गंदी को हराया था पर वो पिसली बार की कहानी है इस समृती इरानी जो की बीजेपी से है उसका मुकाबला हो रहा इस समय भी है ममाली आगे चल रही है 2,37,000 वोटो से गुरकपूर की सीट पे एलेक्षन लड़ रहे है एक्टर रवीकिशन जो की बीजेपी की ओर से उनका मुकाबला हो रहा है काजल निशाद की ओर से जो की समाजवादी पार्टी की है इस सीट पे रवीकिशन आगे चल जो की बीजेपी से है उनका मुकाबला चल रहा है खिलेश यादव से जो की चीफ है समाजवादी पार्टी के इस सीट पे अखिलेश यादव इस समय आगे चल रहे है एक लाख पांच हजार वोटो से गांधी नगर गुजरात की वो सीट है जहां पे भरत के ग्रह मंतरी अ पीजेपी से लेख से जो की बीजेपी से है उसके सिवाए यूइन मिनिस्टर राजीव चंदर शेकर ने यहापे अपना लोग सबाई-लेक्षिन का बेबिट किया है और इस चमय ससी थरूरी स्रीट पे आगे चल रहे हैं 14,000 वोटों से अगली सीट है हेदराबाद तिलंगाना से यहाँ पे असद दुद्दीन ओवेसी जो की AIMIM वाली पार्टी से है उसका मुकाबला चल रहा है मादवीलता से जो की BJP से है यह एक अच्छा का सब मुस्लिम वोट बैंक रखने वाली सीट है और यहाँ पे ओवेसी पिसले चार इलेक्शन जीत रहा है BJP मान रही थी वो इस बार यहाँ पे जीतने वाली है लेकिन 1229 वेसी इसमें आगे चल रहा है 3,15,000 वोटों से अगली सीट है पूरी उडिसा की यहाँ पे संबीत पात्रा है जिसने 2019 में भी इसी सीट पे एलेक्शन लड़ा था लेकिन वो रहा गया था जीत्ते जीत्ते इस बार संबीत पात्रा का मुकाबला है जैनार आयन पतनाएक से जोगी कॉंग्रेस से है उसके सवाए अरूप मोहग पतनाएक है यहाँ पे BJD के और इस से मैं संबीत पात्रा आगे चल रहे हैं 74,000 वोटों से अगली सीट है नोर्थी उस डेली यहाँ पे मनोज तिवारी BJP के और से है उसका मुकाबला चल रहा है कनईया कुमार से जोगी एक गददार है इस से अगली सीट है मन्डी की हिमाचल परदेश में यहाँ पे कंगना रनोथ BJP की और से एलेक्शन लड़ रही है जो की एक एक अक्ट्रेस है कंगना का यहाँ पे मुकाबला है विकरमादिते सिंग से जो की कंगरेस की और से है और इस से में कंगना एक एतर हजार वोटों से आगे चल रही है अगली सीट है हमिरपूर की हिमाचल परदेश से ही अनुराग ठाकुर वहाँ पे BJP की और से लड़ रही है जो की यूनियन मिनिस्ट्र है उनका मुकाबला है यहाँ पे कंगरेस के सतपल रही ज्यादा के साथ है पिछले तीन इलेक्षिन से यहाँ पे नुराग ठाकुर जीत रहे हैं और इस से में भी नुराग ठाकुर आगे चल रहे हैं एक लाख बाइस हजार वोटों से अगली सीट है खडूर साइब पंजाब से और यहाँ पे खालिस्तानी इलेक्षन जीत रहा है खालिस्तानी अमरितपाल सिंग तुम्हें आध होगा उसका सपना है कि पंजाब को तोड़के वहाँ पे खालिस्तान देश बना दिया जाए इस सीट पे अमरित पाल सिंग इंपेंडेंट इलेक्शन लड़ रहा है उसका मुकाबला चल रहा है कुलबीर सिंग जीरा से जो की कॉंग्रेस से है लेकिन इस समय में तुम्हें बता दो अमरित पाल सिंग आगे चल रहा है एक लाख पचास हजार वोटों से अगली सीट है राजगर की मद्य परदे से यहाँ पे दिग विजे सिंग कॉंग्रेस से है उसका मुकाबला चल रहा है रोड मलनागर से जो की बीजेपी से है यह पहले भी बीजेपी की सीट थी और यहाँ पे बीजेपी का प्रतियाशी अब भी 90,000 वोटों से आगे चल रहा अगली सीट है कृष्णानगर पष्चिम मंगाल से यहाँ पे महुआ मोहितरा टी-मसी की है उसका मुकाबला चल रहा है अमृता रोए बीजेपी से यह सीट लगबग टी-मसी का कड़ है महुआ मोहितरा यहाँ की करंट MP है और इस समय पे भी महुआ मोहितरा आगे चल रही अगली सीट है रोट तक हरियानगी जहाँ पे इस समय पे इस समय पे का MP है अरविंद कुमार शर्मा उसका मुकाबला है दिपेंदर सिंग घुड़ा से यहाँ पे बीजेपी जब 2019 में जीती थी तो वोट्स के बीच में गैप बहुत कम था और इस बार ये सीट दिपेंदर सिंग ने कने या कुमार को हराया था और इस बार विगरी राज सिंग आगे चल रहे हैं पिचेहतर हजार वोटों से अगली सीट है मुंबई नोर्थ की महाराष्टर से जहां पे इलेक्शन लड़ रहे हैं यूनियन मिनिस्टर पियुष गोयल जो की बिजेपी के और से हैं सबसे पहले शुरुवात करते हैं पश्चिब मंगाल से जहां पे टीमसी इस से मा आगे चल रही है ठाई सीटों के साथ वहीं एकजिट पोल जो दिखा रहे थे उसके विपरित बीजेपी को केवल 13 सीटे मिल रही है और कॉंग्रेस को केवल एक उत्राखन में बीजेपी को 14 सीट मिल रही है कॉंग्रेस को 8 मिल रही है CPIM को 1 मिल रही है उसकी स्वाए 2 सीटे और है इस स्टेट का तो सभी को पता था कि यहाँ पे कॉंग्रेस अपनी सीट गेन करने वाली है बीजेपी लूज करने वाली है पंजाब में भी एकजिट पोल गलत होते दिख रहे हैं इस स्वाए दिल्ली में बीजेपी को साथ की साथ सीट आ रही है नागालेंड में कॉंग्रिस को एक आ रही है मेगालय में कॉंग्रिस को एक सीट आ रही है मनिपूर में कॉंग्रिस को दो सीट आ रही है तो कौन सी पॉलिटिकल पार्टीस में से कौन सी पार्टी के पास अ दिक नरेटिव था मनिपूर वाली पोलिटिक्स को लेगे जो कि पहले हो रही थी रिजल्ट तुम्हारे सामने है और माराष्टा के रिजल्ट कुछ इस प्रकार है बीजेपी को बारा आ रही है कॉंग्रेस को ग्यारा आ रही है उसके स्वाए बाकी सीटे तुम देख सकते हो मध्यपरदेश में बीजेपी को 29 की 29 सीटे आ रही है एकजिट पोल में इस परश था ही दिख रहा था लक्षवधीप में कॉंग्रेस को एक सीट आ रही है लदाक में फिर से कॉंग्रेस को एक सीट आ रही है करनाटका में बीजेपी को 16 लाग कॉंग्रेस को 10 उसके यहाल बाति दिख रही है और विज़े पी को 5 सीटे करके पास जा रही है और विखेर हनी जीथे इनले Oooh को बाइवार आ रही है उसके सवाई बाकी सीटे तुम देख सकते हो असाम में 20 yönपी आठ सीटे आ रही है कॉंग्रिस को 4 सीटे आ रही है अंडेमाने को देख सकते हो Cruyff के भार्टि नयकुरु सुदा सीटे ऍवल को केवल एक आ रही है बाकी सीटे तुम देख सकते हो तमिलाडू में डियम के को 21 सीटे आ रही है कॉंग्रेस को 9 सीटे आ रही है बाकी सीटे तुमें दिख रही है तो ये थे 2024 लोगसभा के एलेक्शन रिजल्ट बहुत सारी रोचक डेवलेप्मेंट तुमें आगे दिखने आने वाली है इसके सिवाए मोर भी वीडियो लेके आने वाला हूं कि बीजेपी एलेक्शन कैसे जीती उसके सिवाए उनकी सीट इतनी कम क्यों रही उसके सिवाए कॉंग्रेस इलेक्शन क्यों हारी अपने इंडिया अलायंस में वो एंडिये के साथ टक कर लेती हुई वो गैप को कम करती हुई दिक्रेती उस सब के बारे में भी हम बात करेंगे डिटेल्स में सारी वीडियोस भी आने वाली है तो तुरंत इस चनल को सब्सक्राइब करो उसके सब्सक्राइब करो उसके सब्सक्राइब करो उसके सब्सक्राइब करो उसके सब्सक्राइब करो धन्यवाद.